हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि अगर आपको किसी इमेज के ऊपर इस तरीके का Splash लगाना हो तो किस तरीके से आप उसे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है टोटल दो इमेजेस है मेरे पास। एक ये बैकग्राउंड इमेज है, एक बार मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ इसे, और एक मेरे पास यहाँ पे Splash का इसका स्क्रीन है। तो एक ये बड़ा वाला इमेज है जो बिल्डिंग का मेरे पास है और एक ये Splash का छोटा सा इमेज है वो है मेरे पास। तो चलेंगे फ्रेंड्स, ये देखेंगे कि फाइनली आउटपुट कैसे अचीव करेंगे। तो फिलहाल के लिए पेज को मैं रीलोड कर लेता हूँ, ये ब्लैंक हो गया। ये मेरे पास है सिंपल एक HTML का कोड है जो हमारा बॉडी है, इसमें चलते हैं और यहाँ पे मैं एक डिव बना देता हूँ और इस डिव की एक क्लास डाल देते हैं कंटेनर। अब जो भी कोड हमारा होगा वो इस कंटेनर के अराउंड चलेगा यहाँ पे। तो CSS जो है मैं यहाँ पे इसी पेज में लिख रहा हूँ, एक्सटर्नल CSS का यूज नहीं करता हूँ, आप पे डिपेंड करता है, अगर आप करना चाहें तो आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग जो हमारा पेज है इसका जो मार्जिन और पैडिंग है उसे जीरो कर देते हैं। तो मैं डाल देता हूँ मार्जिन जीरो और पैडिंग जो है उसे भी डाल देता हूँ जीरो। कंटेनर जो हमने बनाया यहाँ पे आएंगे हम लोग। सबसे पहला काम कंटेनर की एक लगा लेते हैं पोजीशन और उसे कर लेते हैं हम लोग एब्सोल्यूट, सॉरी रिलेटिव होगी एक्चुअली इसकी, तो दूसरा वाला जो होगा उसकी हमारी एब्सोल्यूट होगी। इसके बाद हम लोग एक बैकग्राउंड में बना लेते हैं, यूआरएल कॉल करा लेते हैं। तो मैं डाल देता हूँ यूआरएल और यहां से मैं ये जो मेरा बीजी है, बैकग्राउंड इमेज है, इसे कॉल करा लेते हैं। तो मैं बोल देता हूँ bg.jpg। दो चीजें आ गई हमारी। और ये जो इमेज है, एक बार अगर हम इतने का आउटपुट देखें यहाँ पे तो कुछ दिख नहीं रहा है फिलहाल के लिए हमें। तो एक तो मैं क्या करूंगा कि ये जो बैकग्राउंड इमेज है यहाँ पे, ये मुझे पूरे पेज पे चाहिए, तो मैं जो इसका साइज है यहाँ पे SIZE, जो इसका साइज है मेरा यहाँ पे वो कर देता हूँ कवर। चलेंगे एक बार रीलोड करके देखेंगे तो ये आ नहीं रही है क्योंकि हम लोगों ने विड्थ और हाइट यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं करा है। तो मैं एक तो डाल देता हूं इसका विड्थ, विड्थ कर देता हूं मैं यहाँ पे 100%, मतलब पूरे स्क्रीन में चाहिए मुझे, और जो इसकी विड्थ होने वाली, हाइट होने वाली है उससे मैं कर देता हूं मेरे स्क्रीन के अकॉर्डिंग VH। अभी एक बार चलेंगे, रीलोड करेंगे तो ये इमेज जो था मेरे पूरे के पूरे स्क्रीन पे आ गया। अब अगर मैं स्क्रीन को छोटा करूं, कुछ भी करूं, ये पूरे का पूरा जो इमेज है मेरे यहाँ पे आएगा। चलिए इतना काम हो गया। इसके बाद चलते हैं आगे और डाल देते हैं डॉट, और हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे :before का।
इस तरीके से। सबसे पहले हमें चाहिए content, तो मैं डाल देता हूँ, ये मेरा content हो गया। और इसके बाद वन बाई वन जो CSS है उसको स्पेसिफाई कर लेंगे। अगली चीज हम लोग यहाँ पे पोजीशन ले लेते हैं और उसको कर देता हूँ मैं एब्सोल्यूट। ध्यान रखेंगे पहली वाली पोजीशन रिलेटिव थी और इसको मैंने एब्सोल्यूट लिया है क्योंकि जो पीछे वाली इमेज है उसके ऊपर मैं इसको लगाना चाहता हूँ। अगेन बैकग्राउंड ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे यूआरएल, और जो इमेज है वो ले लेते हैं, Splash डॉट जेपीटी आ जाएगा। इसके बाद ये जो बैकग्राउंड हमने बनाया है इसका एक साइज दे देते हैं, तो मैं डाल देता हूं यहाँ पे बैकग्राउंड साइज, और ये पूरा चाहिए मुझे स्क्रीन के अकॉर्डिंग, तो इसको हम लोग यहाँ पे 100% कर लेते हैं। एक बार चल के देखते हैं कुछ होगा कि नहीं होगा, क्योंकि हम लोगों ने अभी भी इसका हाइट और विड्थ दिया नहीं है। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ एक तो विड्थ, विड्थ कर देते हैं इसका 100%, और जो हाइट है इसकी वो भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ 100%। इस तरीके से चलते हैं, एक बार देखते हैं। तो ये इमेज जो है मेरा आ रहा है, पर ये नीचे की तरफ अभी कहीं पे आ रहा है, इसकी जो पोजीशन है वो यहाँ पे ठीक तरीके से अलाइन होके मेरे पास नहीं आ रही है। तो कुछ चीजें करेंगे, एक तो मैं यहाँ पे जो इसका टॉप है उसे जीरो कर देता हूं यहाँ पे, और जो ये लेफ्ट से है उसे भी यहाँ पे जीरो कर देता हूं। अभी भी वहीं का वहीं है क्योंकि लेफ्ट और टॉप हटा के रख दिया, पर उससे अगर फिलहाल के लिए कोई फर्क पड़ नहीं रहा। इसके बाद हम लोग चलेंगे और सेट करेंगे इसकी बैकग्राउंड पोजीशन, और इसको मैं डाल दूंगा यहाँ पे सेंटर। जैसे ही रीलोड करा तो जो Splash था वो हमारा ऊपर आ गया। तो जो सारा काम था वो हो गया, पर आप बोलेंगे यार Splash तो आ गया, पर वो पीछे वाला जो हमारा गेम आ रहा था वो तो यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक और डालना पड़ेगा। हम डालेंगे मिक्स BLEND और मोड, और इसको हम बोल देंगे SCREEN। एक बार चलेंगे, रीलोड करेंगे, तो अब क्या हो जाएगा यहाँ पे कि वो जो Splash था वो मेरा वो जो इमेज है उसके ऊपर आ जाएगा, और इस तरीके से आपका जो Splash वाला कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे बन जाता है। सिंपल कोड है, अगर आप देखें कुछ भी नहीं है ऐसा। हम लोगों ने सबसे पहले यहाँ पे जो मार्जिन और पैडिंग था उसे जीरो ले लिया। हम कंटेनर पे आए, कंटेनर का हमने कोड लिखा, कंटेनर में भी एक खाली इमेज बैकग्राउंड कवर में हम लोगों ने सेट कर दी। सेम टू सेम काम हम लोगों ने नीचे करा, बस पोजीशन एक तो इसकी एब्सोल्यूट ले ली, और एक मेन कहानी थी mix-blend-mode, इसको हम लोगों ने कर दिया स्क्रीन, जिसकी वजह से वो क्या हो रहा है हमारा यहाँ पे इस तरीके का इफेक्ट हमें दिख जा रहा है। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, किस तरीके से अगर कोई Splash को आप इमेज पे डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। अब ये बैकग्राउंड इमेज की जगह आप कोई और भी इमेज यूज कर सकते हैं, Splash की जगह आप ये वाले Splash की जगह कोई और Splash यूज कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। गूगल पे अगर आप जाएंगे तो आपको वहां पे सारी चीजें मिल जाएंगी। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज का वीडियो, किस तरीके से Splash को किसी इमेज के ऊपर आप लगा सकते हैं प्योर HTML और CSS का यूज़ करके। वीडियो फ्रेंड्स अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल अगर आपने हमारा अभी तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ उसे Subscribe कर दीजिए। Thank you.